देश में त्योहारों के मौसम के साथ साथ चुनावी मौसम ने भी जोर पकड़ रखा है। जहां एक तरफ देश भर में त्योहारों का जश्न मनाया जा रहा है, वहीं दूसरी तरफ राजनीतिक पार्टियां भी लोकतंत्र के त्योहार यानी चुनावों की तैयारियों में लगी हुई है और जनता को लुभाने की जी तोड़ कोशिश में लगी हैं। ऐसे में Delhi और पंजाब में सरकार बनाने के बाद गुजरात की सत्ता पर नजरें टिकाए बैठे Delhi के सीएम और आम आदमी पार्टी संयोजक Arvind kejriwal ने भी चुनावों से ठीक पहले केंद्र सरकार के सामने एक बड़ी मांग रख दी है। आपको बता दें, Delhi के मुख्यमंत्री Arvind kejriwal ने देश की आर्थिक स्थिति को मजबूत करने के लिए केंद्र सरकार से भारतीय नोट पर महात्मा गांधी की फोटो के साथ लक्ष्मी गणेश की तस्वीर छापने की मांग की है। केजरीवाल ने कहा कि देश को आर्थिक मजबूती और समृद्धि के लिए देवी देवताओं का आशीर्वाद भी जरूरी है।
परसों दिवाली थी। दिव-, दिवाली पे हम सब लोगों ने अपने अपने घर पे श्री गणेश जी और श्री लक्ष्मी जी का पूजन किया। हम सब लोगों ने भगवान से सुख शांति की प्रार्थना की। हम सब लोगों ने अपने अपने परिवार के लिए, देश की समृद्धि के लिए प्रार्थना की। हम ये भी देखते हैं कि जितने बिजनेस करते हैं, व्यापारी हैं, इंडस्ट्रियलिस्ट्स हैं, सब लोग अपने अपने यहाँ अपने कमरे में ज़रूर लक्ष्मी जी की और गणेश जी की मूर्ति लगा के रखते हैं और रोज़ सुबह काम शुरू करने के पहले उनकी पूजा करते हैं। आज मेरी केंद्र सरकार से, प्रधानमंत्री जी से अपील है, भारतीय करेंसी के ऊपर एक तरफ गांधी जी की तस्वीर है, वो वैसे ही रहनी चाहिए, लेकिन दूसरी तरफ श्री गणेश जी की और श्री लक्ष्मी जी की तस्वीर भारतीय करेंसी के ऊपर लगाई जाए। जैसा मैंने कहा कि हमें अपनी अर्थव्यवस्था को सुधारने के लिए, भारत को आगे तरक्की देने के लिए बहुत सारे एफर्ट्स की ज़रूरत है, लेकिन उसके साथ-साथ देवी देवताओं के आशीर्वाद की भी ज़रूरत है। अगर भारतीय करेंसी के ऊपर एक तरफ गांधी जी की तस्वीर है वो एज इट इज़ रहे, दूसरी तरफ अगर लक्ष्मी जी की और गणेश जी की तस्वीर होगी तो इससे पूरे देश को उनका आशीर्वाद मिलेगा। लक्ष्मी जी को समृद्धि की देवी माना गया है, गणेश जी जितने विघ्न होते हैं उनको हरने वाला, उनको देवता माना गया, विघ्न दूर करने वाला देवता माना गया है, तो उन दोनों की तस्वीरें उसके ऊपर लगनी चाहिए।
इतना ही नहीं, इसके साथ ही केजरीवाल ने कहा कि इंडोनेशिया में पिचासी फीसदी मुस्लिम आबादी है और वहां नोट पर भगवान श्री गणेश की फोटो है। जब वो ऐसा कर सकते हैं तो हम क्यों नहीं कर सकते।
हम ये नहीं कह रहे कि सारे नोट बदले जाएं, लेकिन जितने फ्रेश नोट्स छपते हैं, अभी जो नोट्स हैं वो एज इट इज़ रहें, लेकिन जो हर महीने फ्रेश नोट्स छपते हैं वो फ्रेश नोट्स के ऊपर ये शुरुआत की जा सकती है और धीरे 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 करते करते सर्कुलेशन में काफ़ी मात्रा में ये वाले नए नोट आ जाएंगे। इंडोनेशिया एक मुस्लिम कंट्री है, 85% से ज़्यादा उनकी आबादी मुस्लिम है, 2% से कम हिंदू हैं वहाँ पे, लेकिन उन्होंने भी अपने नोट के ऊपर गणेश जी की तस्वीर छापी हुई है। तो मैं समझता हूँ कि ये एक बहुत अहम कदम है जो कि केंद्र सरकार को उठाना चाहिए। आज मैं आप सब लोगों के माध्यम से, मीडिया के माध्यम से, इस देश के 130 करोड़ लोगों की तरफ से केंद्र सरकार से और माननीय प्रधानमंत्री जी से अपील करता हूं कि भारतीय करेंसी के ऊपर लक्ष्मी जी की और गणेश जी की तस्वीर लगाई जाए।
तो आपने देखा किस तरह से Delhi के सीएम Arvind kejriwal ने केंद्र सरकार के सामने भारतीय करेंसी में कुछ बदलाव करने की मांग रख दी। बहरहाल अब केजरीवाल के इस सुझाव पर केंद्र सरकार का क्या रिएक्शन सामने आता है, ये देखना दिलचस्प होगा। फिलहाल केजरीवाल के इस सुझाव को लेकर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही ऐसी ही तमाम अपडेट्स से जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Pankar News को।